So friends, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे square root of 4, 4 का वर्गमुल कैसे निकालते हैं? तो देखे, सबसे पहले हम यूज करेंगे by prime factorization method by prime factorization method so prime factorization में क्या होता है? कि हम ऐसे कुछ stable बनाते हैं और यहाँ पर rate करेंगे 4 4 को divide करेंगे तो सबसे पहले 4 जो होता है वो 2 से cut जाएगा तो 2 टूजा 4 2 अंजा 2 इस प्रकार से हम देखेंगे कि जो हम 4 का square root find कर रहे हैं तो यहाँ पर 2 factor बन रहे हैं 4 के 2 into 2 और जब हमें इसका cube root निकालना होता है तो इसका pair देखते हैं पेर का मतलब एक ही नंबर दो बार आया है तो यहाँ पर देखो दो दो बार आया है पेर बन रहा है तो यहाँ पर क्या करेंगे 2 को बाहर कर लेंगे इसलिए अंडर root 4 का answer कितना होगा 2 अंडर root 4 का answer कितना होगा 2 उमेद करता हूँ कि इस वीडियो में आपको कुछ समझ में आया होगा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें बलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जैहिन